हेलो भाई लोग हमारी सीटी पर अटेक कर दिया है साइरें हैड और साइरें हैड से बसने के लिए हमें अपने हलक को एक्टिवेट करना पड़ेगा और तब जाकर के दोनों के बीच फाइट होगी और देखना है कि इन दोनों में से कौन जीता है तो आज की इस वीडियो को चलिए शुरू करते हैं तो इस वीडियो इस ओनली फोर इंटर्टेनमेंट तो आज मैं अपने काम करते करते यार इतना ज्यादा लेट हो चुका हूं कि देखले यहां पर रात भी हो चुकी है और यहां काफी ज्यादा रात हो चुका है और हम पहुंच चुके अपने घर क्योंकि आज जो है ना मैं काफी ज्यादा बीजी था अपने कामों में तो जिसकी वज़ा से मुझे लेट हो गया घर आने में तो यहां जलती से जलती चलते हैं जाकर के घर पे निउस देखते हैं क्योंकि आर मैं लोटते समय जो काफी ज्यादा हला हो रहा था क्यार हमारे पर अटेक कर दिया है साइरन हेड तो न्यूज देखते हैं हमारी सिटी के अंदर आ चुका है साइरन हेड बिना मतलब के घर से बाहर ना निकले और किसी को अगर साइरन हेड दिखता है तो पुलिस इस्टेशन में जाके कमप्लेन करें तो यार गैज आप लोगों को पता है क हमारे शेयर पर जो के न्यूज वाला ये रिपोर्टर क्या कह रहा था कि हमारे शेयर पर साइरन हेड अटेक कर दिया है लेकिन यार मुझे इन साड़ी चीजों पर यानि के भी स्वासी नहीं हो सकता है क्योंकि है साइरन हेड ये होता क्या है ये मुझे भी पता नहीं है य यार काफी जादा अच्छा लग रहा है देगी यार इधर कुछ भी नहीं यह देख लोगा इस कोई भी नहीं अवे यह क्या यार यह दो लंबा चोड़ा यह सब क्या है यार यह तो वही है जो के रिपोर्टर न्यूज में देखा रहा था वह साइरेंड हैड और उसने क्या आताया था कि यार यह जब भी दिखे तो जाकर के अपने कड़ीवी पूलिस इस टेशन में इसके खिलाफ यार नहीं के रिपोर्ट लिखाने के लिए यार मैं सुबा होने का वेट करता हूँ यार काम करता हूँ यहाँ पर छूप जाता हूँ साइरेंड हैड से बचने के लिए और यहाँ सुबा हो चुकी है और वह रिपोर्टर जो करह रहा था कियार हमें अपने पुलिस इस्टेशन में जाकर करके रिपोर्ट लिखाना है जो कियार कल रात साइरेंड हैड हमारे पर अटेक कर दिया था और वह मेरे घर के पास था यार मुझे मारना चाता था मैं जाता हूर जाकर के पोलिस एस्टेशन में रिपोर्ट लिखवाता हूर। क्योंक्य क्योंकि यार साइरेन हेड़ तो रेहा है। मुझे लग रहा था क्योंकि यार नकलिए यह सब कुछ भे नहीं होता। लेकिन हमारे सेर पर अटेक कर दें है साइरेन हेड ने। यार जल्दी से जल्दी चलते हैं पूलिस एस्टेशन में और पूलिस वाले को ये बात बताते हैं क्योंकि यार कल रात जो है ना साइरेन हैड जो के हमारे घर पे अटेक कर दिया था तो यार मैं पहुच चुका हूँ पूलिस एस्टेशन में और जल्दी से जल्दी चलते है पूलिस वालों को ये बात बताते है तो सर हेलो सर यार हमारी सेर पर अटेक कर दिया है साइरेन हेड जो के साइरेन हेड से बचने के लिए वो रिपोर्टर क्या बता रहा था जो के कल रात मैं नियू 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 देखा क्या जब भी अगर अटेक कर तुम्हें पता हो तो हमारे कड़ीवी पुलिस स्टेशन में जाकर रिपोर्ट लिखाना है हम आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकते भाग जा यहां से नूबड़े यार मैं इन पुलिस वालों को बता रहा था कि यार हमारे सेर पर सैरेन हेड़ अटेक कर दिया है यार यह पुलिस वालों भाई क्या मेसेज आया और यार मैंने कोई मिशन स्टार्ट किया भी नहीं यहां पर मिशन स्टार्ट लिखा रहा है यार मुझे कुछ मिशन मिल चुका है या तो मुझे अपने Hulk को एक्टिवेट करने का या तो कुछ और Mission हमें मिल चुका है यार ये Mission क्या है ये तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा यार एक Message आया था जो उसमें लिखा रहा था यार Mission Start एक सिकन एक सिकन यार फिर से एक Message आया यार एक Message मेरे को फिर से आया है जो के यार अभी मैं चेक करता हूँ अपने Mobile में यार यहां पर Go To MPC To Unlock Hulk यार ये क्या भाई और यहां पर Kill Him यार ये क्या भाई अब यार मुझे ये MPC को मारने के लिए कह रहा था क्या यार एक काम करता हूँ इसको मार के देखता हूँ मतलब Kill MPC यार यार मैंने एक MPC को तो यहां पर मार देए ये क्या मैंने एक MPC को मारा और यहां पर देख लो एक Green Candy हमारे पास आ चुका है और यहां पर पांच Green Candy मुझे Collect करना है क्या यार मुझे इन पांच नूबरे MPC को मारना पड़ेगा तो यार जल्दी से जल्दी इन सारे पांच MPC को मारते हैं यार इसे लग कि उन्हेरे भाई दो MPC को मैंने मार रहा और यहां पर देख लो दो Green Candy मेरे को मिल चुका है और अब तीजरे ये MPC है भाई यार कितने सारे लोग हमारे सार में देख लो यार ये लोग घूम रहें किसलिए मुझे समझ मेंने तीन को मैंने मार दिया है और ये चौता MPC और चार कैंडी मुझे मिल चुका है यार मेरा हैल्थ भी जादे नहीं है ये लास्ट MPC चार चलो इसको मारते हैं और इसको मारते ही देख लो पांच ग्रीन कैंडी जो के फाइनली मुझे मिल चुका है और यार अब मुझे करना क्या ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है ये मैंने mission complete कर दिया क्या यार यहां पर मुझे कुछ और message आ चुका है यार यहां पर लिखा गया wait for night mood यानि मुझे रात होने तक का इंतजार करना पड़ेगा और वो भी यहीं पर एक काम करता हूँ अपनी car को लेता हूँ यहीं पर side में यहां पर park कर देता हूँ और रात होने तक का इंतजार करता हूँ वैसे हमारी city में कवी भी रात हो जाती है और कवी भी दिन हो जाती है और इसके लिए मैंने 5 के 5 MPC को मार दिया है तो यार अब यहां पर मुझे रात होने तक का wait करना पड़ेगा यार काफी देर से थे और finally जो के रात हो चुकी है यार और अब मुझे फिर से एक message आचुका है यार message में क्या है भाई यार यहां पर go to airport फिर से एक और message यार go to airport building यार मुझे airport के अंदर जाने के बाद airport के building के ऊपर जाना है यार यह किसलिए और यार यहाँ पर कुछ साइरन की वी आवाज बहुत खतरनाक आने एस्टेट हो चुके है गाईज यार साइरन हेड मुझे लगता है ये रात में इसरी पर टैक करता है और जिसके लिए मुझे रात होने तक का इंतजार करने के लिए कहा गया था यार यहाँ पर एरपूर्ट पर आ चुका हो यार अवास तो और जादा ही बढ़ती जा रही है यार जल्दी से जल्दी चलता हूँ एरपूर्ट के बिल्डिंग के उपर क्योंकि यार साइरन हेड अगर उसने मुझे देख लिए था यार वो मुझे मार देगा यार ये मेरे केरेक्टर को क्या हो गया यार ये सीरी पर क्यों नहीं चल रहा यार अवे जल्दी से चल यार जल्दी से चल भाई यार ये सीरी कितनी खतरनाक यार रात में तो अच्छा से दीख भी नहीं रहा है यहार मुझे ऊपर जाने के लिए क्यूं का गे यह तो मुजे पता नहीं मुजे लगता है हल्क मुझे यही पर मिलने वाला है सायद से यहार ऊपर आ छुका हूं और यह यहां पर एक कैपसुल रखा हुआ है मतलब कि ये कैपसूल बहुत बरा तो है यार इसको लेते मुझे लगता है कि मैं हल्क बन जाओंगा और हल्क बन चुका भी हूँ यार इस कैपसूल को मैंने जैसे उठाया और मेरा कैरेक्टर जो हल्क बन गया यानि कि अब हम कभी भी हल्क बन सकते हैं कभी भी नॉर्मल इंसान यार अब चलते हैं जो के नीचे और यार हल्क फाइनली तो मैं बन चुका हूँ और मैं जब भी चाहूं हल्क बनूँ और जब भी चाहूं नॉर्मल इंसान यार चलते हैं यहां से जल्दी से जल्दी लेकिन यार एक सिकंड भाई यार जल्दी उतर यार ये साइरेन हेड को मुझे ढूरना पड़ेगा यानि के साइरेन हेड से मुझे लड़ने के लिए इसको ढूरना पड़ेगा वैसे यहीं कहीं से मुझे साइरेन हेड की आवाज फिड से सुनाई दे रहे यार यहीं कहीं मुझे लगता है साइरेन हेड है मुझे लगता है यह जो है ना वीलिज एडिया के साइड की तरफ की आवाज है वहाँ पर चलते हैं और इस साइरेन हेड को ढूरते हैं यार यह साइरेन हेड जो है यह काफी जादा खतरनाक था भाई उसने मुझे अवे यार बात के चक्कर में यार देख लो यह क्या होगा भाई यार मेरी काफ पूरा टूट फूट गया यार अवे भाई यार एक बंदा को ठोकते ही देख लो गाड़ी का तो परकच्चा उड़िया यार जल्दी से चलती यार ये आवाज और जाता ही बढ़ते जा रहा है यार जल्दी से मुझे जाना पड़ेगा विलेज एरिया के तरफ वहीं पर मुझे लगता है साइरेन हेड होगा यार वाणिली अवे यार एक और बंदी भी ठोका जाती एक सिकन एक सिकन यार मुझे कुछ यहाँ पर दीखा यार कुछ ऐसा यानि के लंबी मुंडी वाला मुझे लगता है साइरेन हेड यहीं पर है यार एक सिकन गाड़ी से उतरता हूँ और इस साइड में देखता यार ये देखनो विलिज एरिया में एकदम तवाही मचा रहा है यार मैं इसको एक काम करता हूँ अपने पीछे ले करके चलता हूँ और सुबा होने तक अपने कार के पीछे इसको दोडाता हूँ यार ये जो है साइरेन हड मेरे पीछे लग चुका है और यार मैं कार से फुल रफ्तार में यानि के निकलता रहा हूँ निकलते यार मैं काम करता हूँ घड की चरब जाता हूँ और सुबा वैसे भी होने ही वाली है क्योंकि यार काफी ज़्यादा टाइम हो चुका है और यार साइरन हेड जो होना यार मेरे पीछे लगातार अटेक कर रहा है यार मैं काम करता हूँ जल्दी से जल्दी घर चलता हूँ पुलिस एस्टिसन चले जाओं क्या यार अवे यार फिर से एक और एक्सिडेंट होगी है यार भाई जल्दी से जल्दी मुझे निकलना पर यार साइरन हेड ना मुझे मार दे यार ये लोग यहाँ पर घूम क्यों रहें यार साइरन हेड अभी मैं बहुत चुका हूँ वर यार वो मुझे मार देता है कम करता हूँ रात में जहाँ पर छुपा था वही जिगा छुप जाता हूँ और सुबा होने तक का वेट करता हूँ और उसके बाद इस साइरेन हेड को यानि के हल्क से फाइट कर वेँगा और वो भी खतरनाक सा फाइट होगा यार जल्दी से चलते यहाँ पर मैं छूब जाता हूँ और रात होने तक का इंतजार करता हूँ तो यार फाइनली गाइश देख लो सुबा हो चुकी है और अब जो के मैं हल्क बन चुका हूँ और यार ये मेरी कार को क्या हुग यार सुबा मतलब के मैं कल जब हल्क बनना चाहता था यार मुझे लगता उसी में मेरी कार का जो है न पुरा का पुरा दर्वाजा पार्ट पुर्जा सब यार अलग हो चुका है यार मैं कार से नहीं जाने वाला हूँ बाइक ले लेता हूँ यार काफी जादा स्पीट मेरे बाइक में है और चलता हूँ जो के अब होने जा रहा हलक और साइरन हैड के बीच फाइट तो यार जल तीन साइरन हेड यार तीन तीन साइरन हेड और मैं अकेला यार जल्दी से चलता हूं और इन साड़े के साड़े साइरन हेड को मारता हूं और यार यहां पर एक साइरन हेड आ चुका है जो के छोटा सा है यार इसी को मारता हूं जो के यही रात में जो के विलिज एरिया की त तवाही मचा रहा है तो यार यह देख लो साइरन हैड और हल्क के बीच में अटेक धमसान का यूद हो चुका है और यह क्या हमारे हल्क ने तो साइरन हैड की पार्ट पूर्जे डीले कर दिये और फानली अवे यार यह क्या यार हल्क जो के एक को एक्टमाटिक यहां से गएव हो चुका है फिजह लगता कि मेशन जो है कंपलीट हो चुका क्या हल्क भी अवे यह क्या तू भी कंटिन्यू यार अभी मतलब कि मुझे और सारे साइरन हैड से लड़ना पड़ेगा यार यहां पर मुझे लगते वो दो साइरन हैड यह बचे हुए थे यह इस से मुझे लड़ना पड़ेगा वह भी यहार मैं निक्स्ट पार्ट में लडने जा रहा हूं यह आज की वीडियो जो तहना गाई काफी ज्यादा मजा यह मुझे इन सारे सारे ने से भी लड़ना पड़ेगा अब की मैं बहुत जयादा ही थक चुका हूं तो गाईस यार आज के इस वीडियो में इतना ही क्योंकि अब मैं लड़ नहीं सकता हूं सा Caesar से यह मैं काफी ज़्यादा थक चुका हूं घर पे जाकर रेस्ट करूंगा यहार आगकर वीडियो अच्छी लगयो तो लाइक कर देना मेरे चैनल पर नहों तो सब्सक्राइब कर देना आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तयाज के लिए तना ही तब तक कि लिए बाए बाए